तो ये क्रैश गार्ड जो है काफ़ी ज़्यादा प्रोटेक्ट करता है, तो आप जो है इस एसेसरी को अपने बाइक में जरूर लगाएं। उस टाइम जो है आपके इंजन को ये काफ़ी अच्छे से बचाता है, क्योंकि ये मेटल का है और काफ़ी अच्छा आपके इंजन को प्रोटेक्शन देता है। होंडा का ये जो है जेन्युइन ग्रिप कवर है, आप यहाँ होंडा के ब्रांडिंग के साथ देख सकते हैं। ये जो है आपके यहाँ पर हैंडल में लग जाएगा, यहाँ पर जो है अभी फिट किया हुआ नहीं है। तो इस बाइक में आप जो है टोटल सेवन एसेसरी को फिट करवा सकते हैं, जिससे कि आपका बाइक जो है फुल फिट रेडी हो जाता है। दोस्तों अभी आप हमारे सामने देख रहे हैं Honda S P one twenty five को। ये जो है इसका ड्रम ब्रेक वाला वेरिएंट है और इस बाइक का जो है अभी Onroad Price हमारे यहाँ झारखंड में एक लाख चार हज़ार के अप्रॉक्स में जा रहा है। तो अगर आप जो है 2023 के फेस्टिव सीजन में 125 को परचेस करना चाहते हैं, sp125 को परचेस करना चाहते हैं, तो आज के इस वीडियो में जो है मैं आपको इस बाइक के बारे में जानकारी देने वाला हूं कि इस बाइक में क्या-क्या आपको एसेसरी मिलता है। ये आप लोग देख लें, इसमें सीट कवर लगा हुआ है, साइड बॉक्स लगा हुआ है, इसको हम लोग जो है इधर डिक्की भी बोलते हैं, और इसमें बजर वगैरह इंस्टॉल किया हुआ है। तो उसका जो है आपको प्राइस कितना पे करना होगा, आप हमारे इस वीडियो को एंड तक जरूर देख लें, ताकि आपको जानकारी हो जाए कि बाइक में क्या-क्या एसेसरी कंप्लीट फिटिंग किया हुआ है और एसेसरी का जो है प्राइस कितना है। तो वो जो है मैं आपको इस वीडियो के दौरान बताने वाला हूं। उससे पहले दोस्तों आप लोगों से रिक्वेस्ट रहेगा कि अगर आप हमारे इस चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें। चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले जो है बाइक का मैं आप लोगों को Features बता देता हूँ, बाइक में क्या-क्या Features दिया गया है। फुल्ली एलईडी लाइट का आपको इसमें सेटअप दिया गया है। यहाँ पर आपको फुल्ली डिजिटल मीटर कंसोल मिल जाता है। बाइक में जो है आपको किल स्विच दिया गया है, उसके साथ जो है आपको साइलेंट स्टार्ट का Features मिल जाता है। आप जब बाइक को स्टार्ट करेंगे तो बाइक में आपको वाइब्रेशन फील नहीं होगा, जो कि ये होंडा का काफी अच्छा टेक्नोलॉजी है। ये फीचर जो है आपको होंडा के सभी बाइक्स और स्कूटर में देखने को मिल जाता है, जिससे कि आप जब बाइक को स्टार्ट करेंगे तो वाइब्रेशन फील नहीं होगा। तो काफी शानदार ये Features आपको कंपनी प्रोवाइड करती है। यहाँ पर आप लोग इसके टैंक को देख लें, इसमें 11.2 लीटर का फ्यूल टैंक कैपेसिटी है। ये बाइक जो है अभी O B D two E twenty compliant engine के साथ आ रही है। यहाँ पर आप ई ट्वेंटी के स्टिकर को देख लें। आप इस बाइक में जो है 20% एथेनॉल वाले पेट्रोल को डलवा सकते हैं। बाइक में जो है आपको काफ़ी अच्छा यहाँ पर टैंक काउल भी दिया गया है फाइबर का, जिससे कि बाइक में काफ़ी मस्कुलर लुक आपको मिलेगा। यहाँ पर आपको होंडा का थ्री डी वाला लोगो भी दिया गया है। S P one twenty five के स्टिकर को आप लोग देख लें। अभी जो है दोस्तों sp125 में स्पोर्ट एडिशन को भी कंपनी ने लॉन्च कर दिया है। तो अगर आपका बजट जो है दोस्तों एक लाख आठ हज़ार दस हज़ार तक का है तो आप जो है इसके स्पोर्ट एडिशन को भी परचेस कर सकते हैं, जिसमें कि आपको न्यू कलर ऑप्शन देखने को मिलेगा। और बाइक में जो है कंपनी ने थोड़ा बहुत चेंजेस भी किया है। अब जो है मैं आपको Accessories के बारे में बताता हूँ कि Accessories इसमें क्या-क्या फिट किया हुआ है। तो सबसे पहले आप Accessories का देख लें, सीट कवर लगा हुआ है जो कि काफ़ी शानदार सीट कवर है। सीट कवर में जो है आपको sp125 का यहाँ पर ब्रांडिंग मिल जाता है। अब जो है इसके दूसरे एसेसरी की अगर बात करें तो यहाँ आप लोग देख लें, साइड बॉक्स इसमें लगा हुआ है, जिसमें कि आपको होंडा का ब्रांडिंग मिल जाता है।
काफ़ी अच्छा जो है इसमें आपको फिनिशिंग भी मिल जाता है और काफ़ी अच्छा बिल्ड क्वालिटी है। आप लोग जो है इसको देख लें, यहाँ पर क्लैंप के थ्रू जो है फिट किया हुआ है। काफ़ी अच्छा जो है इसका आपको बिल्ड क्वालिटी भी मिलता है। अब इसके तीसरे एसेसरी की अगर बात करें तो इसमें जो है आपका यहाँ पर आप लोग सामने देख लें, इंजन के आगे आपको यहाँ पर जो है इंजन का गार्ड मिल जाता है। ये जो है आपको मेटल का दिया गया है, मैं आपको आगे से दिखा देता हूँ, आप यहाँ पर देख लें इंजन गार्ड इसमें लगा हुआ है। तो ये भी जो है आपको इंजन को काफ़ी प्रोटेक्ट करता है। आप जब इसको गांव देहात में चलाते हैं या फिर जो है गड्ढे वड्ढे रोड में चलाते हैं इसको, तो उस टाइम जो है आपके इंजन को ये काफ़ी अच्छे से बचाता है, क्योंकि ये मेटल का है और काफ़ी अच्छा आपके इंजन को प्रोटेक्शन देता है। चौथे एसेसरी की अगर बात करें तो आप यहाँ देख लें इसके क्रैश गार्ड को, ये भी जो है इसका एसेसरी का पार्ट है। ये आपको जो है कंपनी फिटेड नहीं मिलता है, ये आपको एसेसरी के तौर पे लगाना पड़ता है। तो अगर आपका जो है बाइक हल्का फुल्का गिर जाता है या फिर टेढ़ा वगैरह हो जाता है तो उस टाइम जो है आपके बाइक में स्क्रैच नहीं आएगा। तो ये क्रैश गार्ड जो है काफ़ी ज़्यादा प्रोटेक्ट करता है, तो आप जो है इस एसेसरी को अपने बाइक में जरूर लगाएं। अब इसके फिफ्थ एसेसरी की अगर बात करें तो इसका फिफ्थ एसेसरी आप यहाँ पर देख लें। यहाँ जो आप लोग इसके गियर को देख रहे हैं तो गियर में जो है यहाँ पर रबड़ का कवर लगा हुआ है, आप देख लें। ये भी जो है एसेसरी का पार्ट है। ये इसका जो है फिफ्थ एसेसरी हो गया। और इधर आप अगर इसके ब्रेक पेडल को भी देखें तो यहाँ पर भी जो है रबड़ का कवर लगा हुआ है, तो ये भी जो है इसका एसेसरी हो गया, जिसको आप फिफ्थ नंबर में काउंट कर सकते हैं। अब इसके सिक्स्थ एसेसरी की अगर बात करें तो इसका जो है ग्रिप कवर, यहाँ आप लोग देख लें, होंडा का ये जो है जेन्युइन ग्रिप कवर है। आप यहाँ होंडा के ब्रांडिंग के साथ देख सकते हैं। ये जो है आपके यहाँ पर हैंडल में लग जाएगा। यहाँ पर जो है अभी फिट किया हुआ नहीं है, लेकिन आप इसके ग्रिप कवर को यहाँ पर लगा सकते हैं। तो इसमें टोटल जो है सिक्स एसेसरी अभी इंस्टॉल है और एक एसेसरी जो है दोस्तों इसमें दिखता नहीं है, जो कि अंदर में लगा हुआ है इसका बजर। आप जब इंडिकेटर को ऑन करेंगे तो टी टी जो आवाज निकलता है वो उसका बजर होता है। तो वो भी जो है एसेसरी का पार्ट होता है जो कि अंदर फिट रहता है, उसको आप देख नहीं सकते हैं। तो इस बाइक में आप जो है टोटल सेवन एसेसरी को फिट करवा सकते हैं, जिससे कि आपका बाइक जो है फुल फिट रेडी हो जाता है। तो आप जो है बाइक को काफ़ी अच्छे से प्रोटेक्ट कर सकते हैं। आपका इंजन कवर लग जाता है, क्रैश गार्ड लग जाता है, डिग्गी लग जाता है। तो आप अगर बाजार वगैरह जाते हैं तो आपको कुछ सामान वगैरह लाना है तो आप जो है इसके डिग्गी में ला सकते हैं। तो काफ़ी अच्छा जो है इसमें आपको एसेसरी इंस्टॉल करके मिलता है शोरूम से। अब इसके प्राइस की अगर बात करें कि इसका प्राइस आपको कितना लगेगा, तो मैं जो हूँ इस वीडियो को तिवारी होंडा जामताड़ा में शूट कर रहा हूँ। तो हमारे यहाँ जो है फुल फिट एसेसरी का जो प्राइस है इक्कीस सौ रुपया है। आप जो है इक्कीस सौ रुपया देकर इतने सारे एसेसरीज को लगा सकते हैं। और दोस्तों ये जो है काफ़ी शोरूम में डिफर भी कर सकता है, प्राइस को डिफरेंट हो सकता है, क्योंकि मैं आपको ये क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि इसका जो डिग्गी है ये अलग कंपनी का हो सकता है, या फिर सीट कवर जो है वो थोड़ा अच्छा हो सकता है, थोड़ा जो है उसका क्वालिटी ख़राब हो सकता है, तो वहाँ पर जो है प्राइस में थोड़ा बहुत डिफरेंस आता है। आप यदि देखते हैं इसमें आपको मैं दिखाया हूँ कि होंडा का जो है जेन्युइन ग्रिप कवर लगा हुआ है, तो काफ़ी शोरूम वाले जो है उसमें चालू माल लगा देते हैं तो उसका जो है प्राइस कम होता है। इस वजह से आपको जो है एसेसरीज का प्राइस थोड़ा कम देखने को मिलेगा। लेकिन यहाँ पर जो है मैं आपको जितने भी एसेसरीज दिखा रहा हूँ, सारा जो है जेन्युइन एसेसरी है और आप जो है इसको परचेस करते हैं तो आपको जो है इक्कीस सौ रुपये एडिशनल पे करना होगा तिवारी होंडा जामताड़ा में। तो अगर आप दोस्तों नियर बाई एरिया से इस वीडियो को देख रहे हैं, जामताड़ा एरिया से अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो आप शोरूम में डेफिनेटली विजिट कर सकते हैं। यहाँ पर जो है आपको काफ़ी अच्छे प्राइस में बाइक भी मिल जाएगा और एसेसरीज भी मिल जाएगा। तो इनमें से दोस्तों आपको कौन सा एसेसरी जो है यूजफुल लग रहा है, आप जो है एक बार कमेंट करके जरूर बताएं। आप जो है इनमें से कौन कौन से एसेसरीज को अपने बाइक में फिट करवाना चाहेंगे, आप लोग जो है एक बार कमेंट करके जरूर बताएं। अब जो है दोस्तों मैं इस बाइक का आपको Mileage बता देता हूँ। प्राइस तो मैंने आप लोगों को बता दिया है। अब जो है Mileage की अगर बात करें तो इस बाइक में आप जो है 65 के एम पी एल का Mileage निकाल सकते हैं, जो कि आपके राइडिंग स्टाइल पे डिपेंड करेगा आप जो है बाइक को किस तरह से चलाते हैं और बाइक का जो है किस तरह से मेंटेन करते हैं। अगर आप जो है बाइक को टाइम टू टाइम सर्विस कराते हैं, आप इस बाइक से जो है काफ़ी बेहतर Mileage निकाल सकते हैं। बाइक का लुक भी जो है काफ़ी शानदार है, Features भी बाइक में काफ़ी अच्छा दिया गया है। तो अगर आप जो है दोस्तों 2023 के फेस्टिव सीजन में 125 सीसी सेगमेंट में एक न्यू बाइक को परचेस करना चाहते हैं तो आप जो है sp125 को डेफिनेटली कंसीडर कर सकते हैं। मुझे पर्सनली भी जो है 125 सीसी सेगमेंट में sp125 काफ़ी अच्छा लगता है, डिज़ाइन भी काफ़ी अच्छा है। तो दोस्तों इस बाइक को आप 2023 में खरीदना चाहेंगे या फिर नहीं, आप जो है एक बार कमेंट करके ये भी जरूर बताएं। तो चलिए फिर अब इस वीडियो को जो है यहीं पर एंड करते हैं। अगर आपने यहाँ तक वीडियो को देख लिया तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच.